नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Prakash EDUTECH में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी scholarship से जुड़ी अपडेट्स के बारे में। इसके साथ साथ इन तीन टाइप के छात्र, अब देखो क्या है कि scholarship तो भेजी नहीं जा रही है और जो भेजी जाएगी भविष्य में भेजी जाएगी, यानी कुछ दिन बाद भेजी जाएगी। लेकिन आपको जानना ज़रूरी है कि किन छात्रों की नहीं भेजी जाएगी, किनको इंतज़ार अब नहीं करना है। इन्हीं सारी चीज़ों के बारे में बातें करूँगा, कोई नहीं बताएगा आपको कि इनकी नहीं आएगी, बस ये बताएंगे इनकी आएगी, इनकी आएगी, इनकी किन की नहीं आएगी, इस पर कोई बात नहीं करेगा। देखो क्या हो रहा है कि जनरल ओबीसी का तो क्लियर समझ में आ रहा है कि भैया पैंसठ दशमलव दो परसेंट चाहिए, तो क्या ये percentage criteria S C S T के छात्रों के साथ भी लागू होता है या फिर उनके लिए वही पचपन और साठ परसेंट का क्राइटेरिया पर अमल किया जाएगा जो कि पुराना था। सारा कुछ कवर करूं उससे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करो, नीचे देखो सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको प्रेस करो अभी और बन जाओ इस फैमिली का हिस्सा बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करते हुए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सारी जानकारी। इसके पहले क्या होता था कि पचपन percent S C S T के लिए, साठ परसेंट जनरल ओबीसी के लिए प्रोफेशनल कोर्स में एक नियम था भैया कि इतना आपका मिनिमम होना चाहिए, ये क्राइटेरिया था जिसके तर्ज पे आपको भविष्य में छात्रवृत्ति का लाभ दिया जाता था। लेकिन इस बार ओबीसी वालों के साथ स्पेशली और जनरल वाले छात्रों के साथ पैंसठ दशमलव दो परसेंट का एक क्राइटेरिया ला दिया गया कि भैया इतने से कम है फिर समस्या होगी। सवाल सीधा सा है कि क्या ये एस सी एस टी के छात्रों के लिए भी लागू होता है, क्योंकि उन्हें हर वर्ग विशेष आरक्षण दिया जाता है और उनका पचपन साठ परसेंट वाला कॉन्सेप्ट तो आप जानते ही हो, बताने की ज़रूरत नहीं, कोई नई चीज़ नहीं। तो बिल्कुल अभी तक उनके लिए कोई ऐसा मतलब स्पेसिफिक नहीं है कि हाँ पैंसठ दशमलव दो परसेंट चाहिए, लेकिन हाँ साठ परसेंट तो मिनिमम होना चाहिए और साठ परसेंट से कम है तो फिर समस्या होगी एस सी एस टी के छात्रों के लिए भी। यानी कि अगर आपका साठ परसेंट से कम है या आप एस सी एस टी के छात्र हैं तो फिर scholarship भूल जाएं। आप जनरल ओबीसी के छात्र हैं, पैंसठ दशमलव दो परसेंट से कम है तो भी आप scholarship भूल जाएं। अब हम बात करते हैं कि इस सत्र में कौन से वो तीन छात्र हैं जिनकी scholarship नहीं आएगी, इसके बारे में कोई बात नहीं करेगा। सबसे पहला जो परसेंटेज क्राइटेरिया अभी मैंने आपको गिना दिया, एक वो हो गया। दूसरा, वो छात्र जिनका फॉर्म रिजेक्ट हो चुका है और रिजेक्ट हुआ है तो रीज़न क्या है, कई मतलब बेवजह रीज़न है और दोबारा से उसको सुधार होने में कोई संभावना नहीं, तो वो छात्रों के लिए भी किसी प्रकार का कोई चांस नहीं कि scholarship आए। अब रिजेक्ट में भी scholarship का जो एफिलिएटेड एजेंसी वाला इशू है, जिसको कि पंद्रह से बीस अप्रैल के मध्य में सही कर दिया जाएगा, वो इन छात्रों के लिए चांसेस हैं। बाकी अन्य सभी छात्रों के लिए परेशानियां जो हैं वो बढ़ सकती हैं। अब हम बात करते हैं, ये सारी चीज़ें हो गई।
भैया तीसरे कौन से छात्र हैं? तो तीसरे वो छात्र हैं जिन्होंने अपना फॉर्म जिनका वेरीफाइड तो है, जिनका सब कुछ वेल डन वेल दुरुस्त है, लेकिन आधार की समस्या है, बैंक का इशू है, यानी कि आधार की समस्या है, बैंक का इशू है, जिसके चलते इन सभी छात्रों को scholarship का लाभ इस सत्र में नहीं मिल पाएगा। तो ये तीन छात्र ऐसे हैं, तीन टाइप के, जिनको छात्रवृत्ति का लाभ भविष्य में नहीं मिलने के आसार काफ़ी प्रबल हैं। और हालांकि आज जो डेट है वो है 11 अप्रैल 2023 और 15 तारीख से आप सभी का जो भी आवेदन या करेक्शन या फिर आप फॉर्म फिलअप जो भी आप समझो, पोर्टल को दोबारा से खोल दिया जाएगा। पोर्टल को दोबारा से खोला जाएगा, इसी दरमियान स्टेटस भी अपडेट होगा। गवर्नमेंट के पास कितना बजट बचा है, गवर्नमेंट ऑफिशियल तौर पे इस बात का ऐलान नहीं कर रही है। देखिए, scholarship से जुड़े अपडेट पानी हो या फिर स्टेटस चेकआउट करना हो, क्रोम पर आपको बोर्ड्स एग्जाम टाइप करके सर्च कर देना है। जैसे आप टाइप करके सर्च करोगे पहला इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ से आप नीचे सारा कुछ इन्फॉर्मेशन पा सकते हो विजिट करके, लेकिन UP scholarship status 2022-23 पर क्लिक करके आप अपना स्टेटस, पीएफएमएस के थ्रू पैसा, ये सारी इन्फॉर्मेशन जान सकते हो। जैसे यहाँ से अपना स्टेटस देख लिए और यहाँ से आपने अपना पैसा पीएफएमएस के थ्रू चेकआउट कर लिया। कैसे चेक करना है सारा कुछ बता रखा है, तो विजिट करके सारा कुछ चेकआउट कर लो। लेकिन मेरी माने मेरी सूत्रों के हिसाब से जो जानकारी मिली है वो ये है कि 1000 करोड़ का बजट अभी भी बचा हुआ है। 1000 करोड़ कम नहीं होता, बशर्ते ये देना चाहें, पैसा न भेजना चाहें तो 10,000 करोड़ भी कम पड़ सकता है। समझ रहे हो आप? तो यही सारी चीज़ें हैं, यही सारी कहानियाँ हैं। तो अगर भविष्य में scholarship भेजी जाती है तो सारा कुछ आपको इसी चैनल पे सारा कुछ बताया जाएगा। इधर फॉर्म भरना हो, करेक्शन करना हो या फिर पैसा भेजे जाने का सारा प्रोसीजर, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे ज़रूर से क्लिक कर दें। वीडियो अगर ज़रा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे दोस्तों में ज़रूर शेयर करना। मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thanks for watching.